हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC GD exam 2024 के आगे की शिफ्टों में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन वह एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके साथ आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC GD exam 2024 में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया? करेक्ट आंसर होगा 24 जनवरी को। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारी प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा चेन्नई सुपर किंग्स ने। मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है। आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? चेन्नई सुपर किंग्स ने। एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे आप लोग, संस्करण कौन सा था दोस्तों? तो सोलहवां था। विजेता टीम की बात की जाए तो चेन्नई सुपर किंग्स रहा। उप विजेता राज गुजरात टाइटंस था। ऑरेंज कैप इसमें दोस्तों शुभमन गिल को दिया गया, वह पर्पल कैप मोहम्मद शमी को मिला। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे दोस्तों, सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपके सामने है। अगला क्वेश्चन है हमारा, शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किसने की? तो ये भारत के द्वारा की गई। मोस्ट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भारत के द्वारा की गई है। स्थापना इसकी हुई थी दोस्तों 15 जून 2001 को। मुख्यालय इसका बीजिंग में है और इसमें सदस्य देश टोटल 9 है। ध्यान दीजिएगा आप लोग, क्वेश्चन पूछा सकता है। चीन है दोस्तों, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, रूस है, ताजिकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, भारत और पाकिस्तान है। नया देश दोस्तों आठवां इसमें जो जुड़ा है वो ईरान है। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। इतने मॉडरेट क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में हो सकते हैं, ध्यान दीजिएगा आप लोग। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा बना है? क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा बना है? तो सिद्ध रुद्रा स्वामी हुबली रेलवे स्टेशन है जो कि कर्नाटक में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा श्री बी वी आर सुब्रह्मण्यम को। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, नीति आयोग आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। क्वेश्चन था, नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो श्री बी वी आर सुब्रह्मण्यम को। दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे, नीति आयोग का पूर्ण नाम होता है, न कि एनआईटीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? National Institute for Transforming India. Hindi में बात करें तो राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। स्थापना इसकी हुई थी दोस्तों 1 जनवरी 2015 को। इसके प्रथम अध्यक्ष अरविंद पनगढ़िया थे, प्रथम सीईओ अमिताभ कांत थे, वर्तमान उपाध्यक्ष नीति आयोग के सुमन के बेरी हैं, वह वर्तमान CEO Shri Shri V V R Subrahmanyam है। अध्यक्ष की बात की जाए दोस्तों तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। थोड़ा सा नोट देखेंगे यहाँ से, नीति आयोग एक संवैधानिक निकाय नहीं है, इस पॉइंट से भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, हाल ही में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हाल ही में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो नाडी शहर फिजी में किया गया है। विश्व हिंदी दिवस एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे दोस्तों, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाता है, वह केवल हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाता है, आप लोग जानते हैं। थोड़ा सा नोट देखेंगे दोस्तों, 10 जनवरी 1975 को नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन हुआ था। इस क्वेश्चन से भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग दोस्तों, Matrubhumi book of the year 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर पैगी मोहन को किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रिक्की केस तीन बार ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हैं। पंडित रविशंकर ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हैं। वह Rakhi Kapoor golden book award 2023 से सम्मानित की गई हैं। ध्यान देंगे, क्वेश्चन उठाया गया था Matrubhumi book of the year 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर पैगी मोहन को। और रिक्की केस दोस्तों तीन बार ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हैं। पंडित रविशंकर इसमें से दोस्तों ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हैं। वह राखी कपूर को गोल्डन बुक अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। ध्यान रखेंगे आप लोग, क्वेश्चन कई तरह से घुमा के पूछे जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे डीपली में इस क्वेश्चन को रखा गया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, हाल ही में किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 नामक योजना को शुरू किया है? मोस्ट ऑन क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग जानते हैं बिल्कुल पॉपुलर योजना है ये। हाल ही में किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 नामक योजना को शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो जापान में किया गया, पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो सौराष्ट्र है। वह रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो बंगाल है, पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल टूर्नामेंट यानी कि संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? तो कर्नाटक ने जीता है। वह फुटबॉल टूर्नामेंट्स यानी कि संतोष ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो मेघालय। दोनों क्वेश्चन एक साथ सेट कर दिया था दोस्तों ताकि कंफ्यूजन ना रहे। आगे फुटबॉल टूर्नामेंट रखा गया, कभी कभी घुमा के क्या पूछा जाता है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से है, इसलिए आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर हैं। आगे हम मेंशन कर दिए हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की गई है। ध्यान रखेंगे। संस्करण कौन सा था? तो पंद्रहवां था। आयोजन इसका जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में किया गया। नोट देख लीजिएगा, इस सम्मेलन में भारत की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए। ब्रिक्स के सदस्य देश दोस्तों अभी तक पांच थे, आप लोग जानते हैं वी आर आई सी एस यानी कि ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना व साउथ अफ्रीका। अगला पॉइंट देखेंगे आप लोग दोस्तों, चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2022 इसका आयोजन चीन में किया गया था। वह पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन दक्षिण अफ्रीका, जो हमारा क्वेश्चन था। सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। आगे हम लोग नोट देखते हैं। एक जनवरी 2024 से दोस्तों छह नए देश इसमें शामिल हुए हैं और इनकी सदस्यता प्रभावी हो गई है। कौन कौन से नए सदस्य दोस्तों ब्रिक्स में शामिल हुए हैं, ध्यान रखेंगे आप लोग। अर्जेंटीना है, सऊदी अरब है, संयुक्त अरब अमीरात है, मिस्र है, इथोपिया और ईरान है। ध्यान रखेंगे आप लोग पूरी तरह से, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, मोस्ट क्वेश्चन है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान दीजिएगा दोनों पीडीएफ हमारा लगा हुआ है, SSC GD और बिहार एसएससी। SSC GD के बारे में बात करते हैं दोस्तों, जिसका हम लोग यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। इसमें आपका जो पाठ्यक्रम है जीके जीएस, जिसमें आपका जनरल साइंस शामिल है, करंट अफेयर्स और सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। बिल्कुल सक्सेसफुल है दोस्तों, हम देख रहे हैं पूरी तरह से एनालाइज में अधिकांश क्वेश्चन, हम कह दें 80% क्वेश्चन तो कोई गलत नहीं होगा, क्वेश्चन दोस्तों डायरेक्टली देखने को मिल रहे हैं। और ये पीडीएफ आप लोग जानते हैं दोस्तों कि आपके इसके एग्जाम्स के अलावा आपके एसएससी के द्वारा होने वाले विभिन्न एग्जाम्स आप सीपीओ, सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस ले सकते हैं। इनके भी पाठ्यक्रम को पूरी तरह से कवर कर रहा है। दूसरा पीडीएफ दोस्तों हमारा बिहार एसएससी का लगा हुआ है, जिसका एग्जाम नजदीक ही आ रहा है। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है दोस्तों जीके जीएस, जीके जीएस का आप लोग जानते हैं दोस्तों, यानी कि जनरल साइंस का अच्छा खासा वेटेज है। आप लोग 25 क्वेश्चन के आसपास सामान्य विज्ञान से बिहार एसएससी में पूछे जाएंगे। वह करंट अफेयर्स, इनके पूरे पाठ्यक्रम को भी टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया। पेड फीस इसकी भी फिफ्टी रुपीज़ है और व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। बिहार दोस्तों SSC GD बिल्कुल सक्सेसफुल रहा पीडीएफ, और क्यों ना हो एसएससी के ट्रेंड को हमने समझा है, वह इस पर अच्छा खासा काम किया है। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, निम्न में स्वर्ग नदी किसका पर्यायवाची शब्द है? हिंदी से आया हुआ दोस्तों, ध्यान देंगे हम लोग सभी टॉपिक कलेक्ट करेंगे, जीके जीएस, करंट अफेयर्स और हिंदी को। क्वेश्चन है निम्न में स्वर्ग नदी किसका पर्यायवाची शब्द है? तो आकाश गंगा का है। अब मोस्ट वर्ड दोस्तों पर्यायवाची यहाँ से चुने गए हैं, जहां जहां से ऑप्शन में जो वर्ड दिया आता है उनको भी शामिल कर लिया गया है। ध्यान देंगे आप लोग, एक बार रिवीजन जरूर करेंगे। सबसे पहले अतिथि की पर्यायवाची की बात की जाए तो पाहुन होगा, मेहमान होगा, आगंतुक और अभ्यागत, चार वर्ड आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों अधिकार की पर्यायवाची, तो शक्ति होगा, सामर्थ्य होगा, क्षमता होगा, दावा व हक, पांच शब्द यहाँ पे आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट है अंगूठी की पर्यायवाची, तो मुद्रिका होगा, मुंद्री होगा, मुद्रा होगा व अंगुलिका होगा, पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अनिवार्य के पर्यायवाची की बात की जाए तो आवश्यक होगा, जरूरी होगा, अपरिहार्य होगा, बाध्यकर होगा। एक बार रिवीजन आप लोग जरूर करेंगे। अगला क्या है दोस्तों, आकाश गंगा।
आकाशगंगा के पर्यायवाची की बात की जाए तो मंदाकिनी होगा, सुर नदी होगा, नवगंगा होगा, वह स्वर्ग नदी होगा, जो हमारा क्वेश्चन बन के आया था। नेक्स्ट है दोस्तों किरण। किरण के पर्यायवाची की बात की जाए अंशु होगा, रश्मि होगा, कर होगा, मरीच होगा व मयूख होगा। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट है कोकिल की पर्यायवाची, तो पिक होगा, कोयल होगा, वनप्रिया होगा व मदन इस्लाका होगा। नेक्स्ट है दोस्तों कृतज्ञ के पर्यायवाची की बात की जाए ऋणी होगा, आभारी होगा, अनुगृहित होगा, उपकृत होगा, कृतार्थ होगा। नेक्स्ट है किनारा के पर्यायवाची, तीर होगा, कूल होगा, छोर होगा, तट होगा, पुलिन होगा व सिरा होगा। अगला झोपड़ी के पर्यायवाची, तो कुटी होगा, कुटिया होगा, पर्णकुटी होगा, कुंज होगा व छानी होगा। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे, एक बार रिवीजन जरूर करेंगे। लास्ट किसका पर्यायवाची है दोस्तों? परतंत्र का। किसका? परतंत्र का। देखेंगे हम लोग, इसका पराधीन होगा, परवश होगा, प्राश्रित होगा, गुलाम होगा व अधीन होगा। पूरी तरह से आप लोग ध्यान रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन हमारा कहाँ से आया हुआ है दोस्तों? वाटर टैंकों में शैवाल को नष्ट करने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा कॉपर सल्फेट का। जनरल साइंस से आया हुआ है। अब क्वेश्चन हम लोगों ने देखा, उनका आंसर दिया। अब मोस्ट जो जनरल साइंस से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, इजी टू मॉडरेट लेवल पे आपके सभी वनडे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, वह रिपीट होते रहते हैं। उन सभी प्रश्नों को हम लोग एक साथ कवर करेंगे, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं ये। चलते हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा, फोटोग्राफी में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड का, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला है, कौन सी ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करता है करती है दोस्तों? तो एड्रिनल ग्रंथि है। कौन सी? एड्रिनल ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई है। किसकी? दूरी की। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर पाई जाती है? तो मस्तिष्क में पाई जाती है। अगला है, मनुष्य के शरीर के किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि है दोस्तों, जिसे पीयूष ग्रंथि भी कहा जाता है। इस पॉइंट से भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, सड़कों पर दोस्तों सड़कों पर लगे लैंप आप लोग जानते हैं में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, किसी तारे के विभिन्न रंग में, में से हमें क्या पता चलता है? तो उस तारे के तापमान का पता चलता है। नेक्स्ट है, कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर आयोडाइड का। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे दोस्तों, सिलेक्टेड क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है, रक्तदाब मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? तो स्फेग्नोमैनोमीटर कहा जाता है। बार बार पूछा जाता है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में प्रोटीन का पाचन कहाँ पर होता है? तो छोटी आंत में होता है। कहाँ पे? छोटी आंत में। नेक्स्ट, रक्त के शुद्धिकरण यानी कि फिल्टर की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो डायलिसिस कहा जाता है। नेक्स्ट, कपड़ा सुखाने वाली मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन है हमारा, आसमान में तारों का टिमटिमाना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो प्रकाश का अपवर्तन। किसका? प्रकाश का अपवर्तन। अगला क्वेश्चन है हमारा, हीटर का तार किसका बना होता है? मोस्ट है दोस्तों, डबल स्टार कर लीजिएगा। हीटर का तार किसका बना होता है? तो नाइक्रोम का बना होता है। किसका? नाइक्रोम का। अगला है, नाभिक में कौन कौन से कण होते हैं? तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है। क्या? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन रंगों को मूल रंग कहा जाता है? तो नीला, लाल व हरा। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, नीला, लाल व हरा। अगला है, समुद्र का नीला रंग क्यों दिखाई देता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। आगे बढ़ते हम लोग, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दोस्तों समुद्र का रंग नीला दिखाई देता है। आगे चलते हम लोग, अगला क्या दोस्तों, परमाणु बम के सिद्धांत पर आधारित है तो नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया पर, वह हाइड्रोजन बम के सिद्धांत पर आधारित है तो नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया पर। दोनों एक साथ रख दिया गया ताकि कंफ्यूजन न हो। अगला है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश के किन रंगों में सबसे अधिक होती है दोस्तों? तो लाल रंग में होती है। किसमें सबसे ज्यादा? लाल रंग में। लास्ट क्वेश्चन है यहाँ से, लाल रक्तकण का निर्माण मनुष्य के शरीर में कहाँ होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। हाईलाइटेड क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं दोस्तों। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या अगला हमारा, देश रत्न किस महापुरुष का लोकप्रिय उपनाम है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का है। किनका है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। क्वेश्चन कहाँ से आया? जो महापुरुष व्यक्ति के दोस्तों लोकप्रिय उपनाम है उस टॉपिक से उठाया गया है। फेवरेट टॉपिक है ये आप लोगों का। अब जितने यहाँ से बनते हैं क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं उन सभी को दोस्तों हम लोग एक साथ कवर करेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। एक तरफ दिया गया है लोकप्रिय उपनाम, दूसरी तरफ महत्वपूर्ण व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं। पहला दोस्तों सीमांत गांधी। सीमांत गांधी किसका लोकप्रिय उपनाम है? तो खान अब्दुल गफ्फार खां का। किसका? खान अब्दुल गफ्फार खां का। अगला है वयोवृद्ध पुरुष, ये किसका लोकप्रिय उपनाम है? तो दादा भाई नौरोजी का। पंजाब केसरी के नाम से कौन जाने जाते हैं? लाला लाजपत राय। अगला है देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो चितरंजन दास हैं। वह लोकनायक के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो जयप्रकाश नारायण है। कौन है? जयप्रकाश नारायण है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्या है दोस्तों, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो महाकवि कालिदास को। यहाँ से दो क्वेश्चन बन चुका, आप लोग जानते हैं। ये क्या पूछा गया दोस्तों, दोनों बुक्स से ही पूछा गया है। अगला है हॉकी के जादूगर के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो मेजर ध्यानचंद है। नेक्स्ट है लिटिल मास्टर के नाम से तो सुनील गावस्कर जाने जाते हैं। बाबूजी के नाम से जगजीवन राम जाने जाते हैं। निर्मल हृदय के नाम से कौन जानी जाती है दोस्तों? तो मदर टेरेसा है। उड़न परी के नाम से पीटी उषा जानी जाती है। स्वर्ण कोकिला के नाम से लता मंगेशकर जानी जाती है। वह भारत कोकिला की बात की जाए तो सरोजिनी नायडू। कौन? सरोजिनी नायडू। थोड़े और रह गए हैं, देखते हैं हम लोग क्या क्या है दोस्तों। लौह पुरुष के नाम से कौन जाने जाते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल आप लोग जानते हैं। देश रत्न के नाम से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महामना के नाम से मदन मोहन मालवीय, शहीद आजम के नाम से भगत सिंह, तूते हिंद के नाम से अमीर खुसरो व भारत का नेपोलियन। बार बार पूछा था भारत का नेपोलियन तो समुद्रगुप्त जाने जाते हैं। ये इतने आप लोग यहाँ से कलेक्ट रखेंगे दोस्तों तो एग्जाम में आता है तो ना ही आप लोगों को दोस्तों क्वेश्चंस गलत होंगे और ना ही दोस्तों क्वेश्चन मिस होंगे। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों, आज ही यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ, यही क्वेश्चन आया हुआ जो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने। जो महत्वपूर्ण दोस्तों राजवंश है उनके संस्थापक। इस टॉपिक से हम लोग दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन देखे हैं, उनका आंसर दे दिए हैं। अब इस टॉपिक से जितने क्वेश्चन बनते हैं सबको एक साथ कवर करेंगे। राजधानी भी यहाँ पे कवर कर ली गई दोस्तों, ताकि आप लोगों का ये टॉपिक यहीं पे पूरी तरह से कंप्लीट हो सके, वो भी एक से दो मिनट के अंदर।
ऑप्शन डाले की कोई आवश्यकता नहीं, ऑप्शन से कंफ्यूजन क्रिएट होगा। एक बार राजधानी देखेंगे, एक बार संस्थापक, फिर आपस में दोस्तों कंफ्यूजन हो जाएगा। हम चाहते हैं कुछ ऐसी स्ट्रेटजी रहे, कम समय में आप लोग अपने पूरे पाठ्यक्रम को अच्छे खासे ढंग से कवर कर सकें, जो कि पीडीएफ में पूरी तरह से किया हुआ है। एक तरफ पहले तरफ है दोस्तों प्रमुख राजवंश, फिर उनके संस्थापक के नाम और फिर उनकी राजधानी के नाम। चलिए शुरू करते हैं एक साथ। सबसे पहले हर्यक वंश संस्थापक बिंबिसार है, राजधानी राजगृह है। मौर्य वंश संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य है, राजधानी पाटलिपुत्र है। शुंग वंश संस्थापक पुष्यमित्र शुंग है और राजधानी पाटलिपुत्र है। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, रिवीजन जरूर करेंगे, कुछ भी करें रिवीजन करें, बार बार ट्रिक कोई लगाएं या रट्टा मारें, क्वेश्चंस को याद रखें होंगे। ये टॉपिक आप लोगों का एसएससी में खुल चुका है, आप लोग जानते हैं। अब आगे की सभी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला क्या है, शुंग वंश संस्थापक पुष्यमित्र शुंग है, संस्थापक दोस्तों इनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। सातवाहन वंश संस्थापक सिमुक है, राजधानी प्रतिष्ठान है। गुप्त वंश संस्थापक श्रीगुप्त है, राजधानी पाटलिपुत्र है। वर्धन वंश संस्थापक पुष्यभूति है, राजधानी थानेश्वर है। उसके बाद गाहड़ वंश संस्थापक चंद्रदेव है, राजधानी कन्नौज है। पल्लव वंश संस्थापक सिंह विष्णु है, राजधानी कांचीपुरम है। लास्ट है दोस्तों राष्ट्रकूट वंश संस्थापक दंत दुर्ग है और राजधानी इनकी कहाँ है दोस्तों, मान्यखेट है। कहाँ पे है, मान्यखेट है। पूरी तरह से आप लोग ध्यान रखेंगे, राष्ट्रकूट वंश संस्थापक दंत दुर्ग और राजधानी मान्यखेट। पीडीएफ हमारा लगा हो दोस्तों, जिस पर हम लोग चर्चा कर चुके हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, हड़प्पा कालीन स्थल लोथल बार बार पूछाता है, किस नदी के तट पर स्थित था? तो भोगवा नदी के तट पर। लोथल को हम लोग बंदरगाह के नाम से जानते हैं दोस्तों, आप लोग जानते हैं हड़प्पा कालीन स्थल जो कि भोगवा नदी के तट पर स्थित था। अब क्वेश्चन कहाँ से आया, जो महत्वपूर्ण दोस्तों हड़प्पा कालीन स्थल है। अब यहाँ पे देखिएगा आप लोग, उनके खोजकर्ता के नाम भी डाल दिए गए हैं, उनके वर्ष डाल दिए गए हैं, स्थिति कहाँ पे स्थित है, जो हमारा क्वेश्चन बना हुआ है, सबको एक साथ कलेक्ट करेंगे दोस्तों। ध्यान दीजिएगा आप लोग, क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे ही बनेंगे। चलते हैं हम लोग शुरू करते हैं। पहले दोस्तों प्रमुख स्थल के नाम, फिर उनके खोजकर्ता के नाम, फिर वर्ष के नाम, कब खोज की गई और स्थिति कहाँ पे स्थित है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हड़प्पा, इनके खोजकर्ता दयाराम साहनी थे। इन्होंने उन्नीस सौ इक्कीस में दोस्तों हड़प्पा की खोज की थी और ये हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित था। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो, खोजकर्ता राखाल दास बनर्जी है। इन्होंने 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की थी जो कि सिंधु नदी के तट पर स्थित था। फिर है लोथल, जो हमारा क्वेश्चन था, आर एस राव इनके खोजकर्ता है। उन्नीस सौ चौवन से पचपन में इनकी खोज की गई थी, भगवा नदी के तट पर स्थित था। आगे बढ़ते हम लोग, जहां जहां से क्वेश्चन बनेंगे किसी भी टॉपिक को हम लोग मिस नहीं कर सकते। कालीबंगा, एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। कालीबंगा आ गया दोस्तों, इसकी खोजकर्ता बीबी लाल थे, खोज की गई थी उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर के बीच में और ये घग्गर नदी के तट पर स्थित था। रोपड़, खोजकर्ता यज्ञदत्त शर्मा है, खोज की थी इन्होंने उन्नीस सौ तिरपन से पचपन के बीच में, सतलज नदी के तट पर स्थित था। चन्हूदड़ों की बात की जाए, एनजी मजूमदार इनके खोजकर्ता है, उन्नीस सौ इकतीस में इन्होंने खोज की थी, सिंधु नदी के तट पर स्थित था। आलमगीरपुर दोस्तों यज्ञदत्त शर्मा इनके खोजकर्ता है, उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने खोज की थी, हिंडन नदी के तट पर स्थित था। राखी गढ़ी बार बार पूछा गया है, सूरजभान इनके खोजकर्ता है, उन्नीस सौ उनहत्तर में इन्होंने खोज की थी, जो कि घग्गर नदी के तट पर स्थित था। बनावली की बात की जाए, आर एस बिष्ट इनके खोजकर्ता है, इन्होंने उन्नीस सौ से सतहत्तर के बीच में खोज की थी, सरस्वती नदी के तट पर स्थित था। और लास्ट क्या है दोस्तों, कोट दीजी, खोजकर्ता फजल अहमद खां है, इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन से अट्ठावन के बीच में खोज की थी, जो कि सिंधु नदी के तट पर स्थित था। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये टॉपिक भी आप लोगों का पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, रिवीजन आप लोग जरूर करेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों सबको यहाँ पे कवर किया गया, क्वेश्चन हम लोगों ने देखा, आंसर दिया, और उनके कमी का प्रभाव यानी कौन सी विटामिन से की कमी से कौन सा रोग होता है उसको भी कवर कर लिया गया है, ताकि ये टॉपिक भी आप लोगों का यहीं पे पूरी तरह से कंप्लीट हो सके। जितने इंपॉर्टेंट है सब ले आए, ध्यान दीजिएगा आप लोग। दोस्तों चलिए हम लोग शुरू करते हैं। एक तरफ दिया गया विटामिन के नाम, उनके रासायनिक नाम और फिर कमी का प्रभाव यानी कौन सी विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है। ध्यान दीजिएगा, शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले विटामिन ए, रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है, इसकी कमी से रतौंधी होती है। विटामिन बी वन, रासायनिक नाम थायमीन होता है, इसकी कमी से बेरी बेरी होता है। विटामिन सी, रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, इसकी कमी से स्कर्वी होती है। विटामिन डी, रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है, इसकी कमी से कुपोषण होता है। विटामिन ई, रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है, इसकी कमी से जनन क्षमता की कमी। और लास्ट क्या है दोस्तों, विटामिन के, रासायनिक नाम फिलोक्विनोन होता है, इसकी कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। बार बार पूछा था ये कि किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता, तो विटामिन के है। हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में कौन सी विटामिन की कमी होती है? विटामिन के। यानी हम कह सकते हैं कि हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में विटामिन के की कमी होती है, जिसके कारण रक्त का थक्का नहीं जमता है और रक्त का थक्का न जमने के कारण खून का बहना बंद नहीं होता है। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हैं दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अब क्वेश्चन कहाँ से आप ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये हमारा इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, ध्यान देंगे। इजी टू मॉडरेट ट्रेंड पे बनाया गया है, आपके जीके के सभी चैप्टर से क्वेश्चन उठाए गए हैं, चाहे आपका पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, जियोग्राफी हो, आपके विविध के चैप्टर्स हो, जनरल साइंस हो या हिस्ट्री हो। ध्यान दीजिएगा, इजी टू मॉडरेट इनका ट्रेंड है, पूरी गंभीरता के साथ सॉल्व करेंगे दोस्तों। यहाँ से क्वेश्चन आपके सभी वनडे एग्जाम से पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते रहते हैं, हाईलाइटेड क्वेश्चन है सारे। तो चलते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर। क्या है हमारा क्वेश्चन, ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टान का उदाहरण है? तो आग्नेय चट्टान का। अगला है हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य से है? तो ये बांसुरी वादक हैं। नेक्स्ट, पीलिया शरीर के किस अंग के संक्रमण के कारण होता है? तो यकृत के। नेक्स्ट, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो पाटलिपुत्र में। अगला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी। लावड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो महाराष्ट्र का। अगला है वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। नेक्स्ट, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर निर्मित है? तो सतलज नदी पर। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट, हीराकुड बांध किस नदी पर निर्मित है? महानदी पर। नेक्स्ट है राज्यसभा के प्रत्येक सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो छह वर्ष। ध्यान रखेंगे आप लोग, सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है दोस्तों ये। हम चाहते हैं कोई भी टॉपिक कहीं से भी आप लोगों का क्वेश्चन एग्जाम में मिस ना हो सके। अगला है मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो असम में। नेक्स्ट, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? असम में। दोनों ध्यान रखेंगे। काजीरंगा हाईलाइटर आप लोग जानते हैं, एक सिंह वाले गणे के लिए प्रसिद्ध है ये। अगला है वित्त आयोग का गठन वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में? 280 में आपके एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट, तापमान का सही मात्रा क्या है? केल्विन होता है। बहुत सारे क्वेश्चन इसमें मिले हैं जो कि आए हुए हैं। टिहरी बांध परियोजना किस नदी पर संचालित है? भागीरथी नदी पर। अगला है दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाता है? तो पांच जून को मनाता है। कब? भाखड़ा नांगल भी सतलज पहले दिन पूछा गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग थे। अगला है, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? तो एक जनवरी 2015 को हम लोग बात कर चुके हैं इस पर। धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में वर्णित है? 110 में। डबल स्टार कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को आप लोग। अगला क्या है दोस्तों, डायनेमो परिवर्तित करता है तो किसको किसमें करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। अगला है, मानव आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना पे। अगला है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो दो दिसंबर को। अगला क्वेश्चन, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से है। नेक्स्ट, दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? तो पंपास। अगला है, आत्मकथा playing it my way most important है, एसएससी के ट्रेंड को आप देख सकते हैं जितने हुए हैं, सचिन तेंदुलकर हुए हैं दोस्तों, इनके लेखक हैं। पल्लव वंश की राजधानी क्या थी? तो कांचीपुरम थी। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट, पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ किस राज्य से संबंधित है? ओडिशा से। अगला है, चरक किसके दरबार के प्रसिद्ध चिकित्सक थे? तो कनिष्क के। किसके? कनिष्क के दरबार के चिकित्सक थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मीनाक्षी मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने। पूना समझौता जो कि 1932 में होता है किनके बीच में? तो गांधी और अंबेडकर के बीच में। सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस सीरीज का, एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया? तो ब्रिटेन के। व लास्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का महान्यायाधीश संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 76 में। किसमें? 76 में। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.